Hello students, welcome to Punjab Success Mantra and mains current affair session, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं about HP Freedom of Religion Amendment Bill 2022। इसी कंटेक्स्ट में समझेंगे इंडिया में एंटी कन्वर्जन लॉज का क्या सिग्निफिकेंस है, क्या चैलेंजेस बेसिकली फेस किए जा रहे हैं भारत में एंटी कन्वर्जन लॉज से रिलेटेड। साथ ही साथ हिमाचल प्रदेश में क्यों जरूरत पड़ गई HP Freedom of Religion Amendment Act को पारित करने की, इन सभी फैसेट को इस सेशन के माध्यम से आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं आज का सेशन। <clears throat> बिफोर that हमारा जो वीकली स्केड्यूल है एक बार गो थ्रू करें। ये हमारे यूट्यूब पे कुछ इनिशिएटिव्स हैं जो आप जरूर फॉलो करेंगे ताकि आपकी कंसिस्टेंसी के साथ एग्जाम्स की प्रिपरेशन होती रहे। ठीक है जी, तो चलें स्टूडेंट्स अब शुरू करते हैं, जानते हैं क्या कारण है कि अभी रिसेंटली जो है HP Freedom of Religion Amendment Bill पारित करा गया। इट वाज बेसिकली क्योंकि देखिए पिछले कुछ समय में कन्वर्जन, मास कन्वर्जन हमें देखने को मिला है हिमाचल प्रदेश में। So government of Himachal Pradesh seeking to criminalise mass religious conversion. ठीक है, <coughs> now it is it is basically an amendment जो 2019 का HP Freedom of Religion Act पारित किया गया था, उसी में ये अमेंडमेंट किया गया है, क्योंकि पिछले कुछ समय में बहुत तेजी से मास कन्वर्जन हिमाचल प्रदेश में हमें देखने को मिला है और पूरे भारत में ये पहला इस प्रकार का जो बिल है वो प्रेजेंट किया गया है। ठीक है जी, इससे पहले एंटी कन्वर्जन लॉज जरूर बने हैं लेकिन मास कन्वर्जन से संबंधित कोई भी कानून पारित नहीं किया गया है। ठीक है जी, ना ऐसा हुआ क्यों है? कुछ हिमाचल प्रदेश के जो रीजन है जैसे अन्नी इंटीरियर रीजन है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट का, या रामपुर, चिरगांव और रोहड़ू का जो क्षेत्र है शिमला का, यहां पर भी जो है मास कन्वर्जन की कंप्लेंट्स रही है। ठीक है जी, बड़े एक तबके में लोग जो है धर्म परिवर्तन कर रहे हैं, तो इसके पीछे सरकार ने कानून पारित करने या इसको क्रिमिनलाइज एक्ट घोषित करने का निर्णय फाइनली लिया है। ठीक है जी, ऐसे ही कुछ एक्ट चंबा और कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में भी देखने को मिलते हैं। चलिए अब इस प्रपोज्ड अमेंडमेंट में है क्या उस पर बात करेंगे। तो बेसिकली इसमें यह कहा गया, जो सेक्शन थ्री में भी डिस्कस किया गया है एंटी कन्वर्जन लॉज के, कि prohibit conversion from one religion to another by misrepresentation, force, undue influence, coercion, inducement या फिर फ्रॉडुलेंट मींस के माध्यम से अगर किसी की मैरिज हो रही है, ठीक है ना, तो ऐसे कन्वर्जन को जो है इलीगल माना जाएगा, सही नहीं माना जाएगा। हालांकि अगर हम मास कन्वर्जन की बात करें student, so in order to curb the mass conversion कोई भी कानून अभी तक जो है पारित नहीं किया गया है। ठीक है जी, तो ये एक कह सकते हैं इसका मिसयूज जो है होने की संभावना है, और इंपॉर्टेंट इसलिए है because Himachal Pradesh become the first state जिसने मास कन्वर्जन से रिलेटेड जो है एक एक्ट जो है बनाने की बात करी है, एक बिल जो है प्रेजेंट करा है जो सून एक एक्ट बन जाएगा। चलिए <coughs> अब इस कानून के इस बिल के जो मेन पॉइंट्स हैं उनको डिस्कस करते हैं। तो एक मास कन्वर्जन टर्म यहाँ पे बार बार इस्तेमाल हो रही है, यूज हो रही है। First we need to understand this term. तो मास कन्वर्जन here means कि दो या दो से अधिक लोगों का अगर एक ही टाइम पर कन्वर्जन हो रहा है उसे मास कन्वर्जन माना जाएगा। ठीक है जी, मोर देन टू पीपल। इसके लिए जो पनिशमेंट है पहले सात साल थी, अब बढ़ा के दस साल कर दी गई है। टेन इयर्स इंप्रिजनमेंट जो है इसमें क्रिमिनल एक्ट माना गया है। साथ ही साथ फाइन जो है वो भी बढ़ाया गया है, पचास हजार से तकरीबन डेढ़ लाख तक का जो है इसमें फाइन घोषित किया गया है। इसको बढ़ाया भी जा सकता है to see just after examining the seriousness of the crime. Alright, अब इसके साथ साथ भाई इन्वेस्टिगेट कौन करेगा? सो, जो पुलिस ऑफिसर इन्वेस्टिगेट करेंगे या जो बेसिकली रिसीव करेंगे इस केस को, उसका रैंक कम से कम जो है सब इंस्पेक्टर का तो होना ही चाहिए। उससे लोअर रैंक का व्यक्ति इसकी जांच नहीं कर सकता है या इसको रिसीव नहीं कर सकता है। इसके अलावा <coughs> इससे संबंधित जो भी केस चलेगा वो आपका सेशन कोर्ट में ही होगा। ठीक है जी, जो भी ट्रायल जो होंगे इससे रिलेटेड केसेस के वो सेशन कोर्ट्स में ही हियरिंग्स होंगी। तो ये सारी बातें जो है बिल से संबंधित डिस्कस करी गई हैं। अब जरा हम बात करेंगे स्टेटस क्या है एंटी कन्वर्जन लॉज का इंडिया में। ठीक है जी, और क्या जरूरत है। सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस की बात करते हैं। So under article 25 of the constitution, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की धारा या आर्टिकल 25 टू 28 रिलीजियस फ्रीडम का अधिकार हमें है एज अ फंडामेंटल राइट, जिसमें बड़ा क्लियरली लिखा है कि we have a right to practice और टू प्रोफेस अ रिलीजन। हम अपनी मर्जी से किसी भी धर्म को प्रैक्टिस कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप धर्म परिवर्तन करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, बट अगर फोर्सिबली ऐसा आपसे कोई करा रहा है, ठीक है ना, then it is a punishable offence. या आप किसी लालच में आके ऐसा हो रहा है तो ये सारे पनिशेबल ऑफेंस की कैटेगरी में आते हैं। इसके अलावा अगर एग्जिस्टिंग लॉज की बात करें so there is no central legislation so far. ठीक है जी, pertaining to the anti conversion laws, बहुत इंपॉर्टेंट है। There is no central legislation so far. However so many times there were practices has been taken place, और कह सकते हैं सबसे पहले 1954, फ्रॉम 1954, ठीक है ना, बहुत से प्राइवेट मेंबर बिल्स जो हैं pertaining to the anti conversion laws जो है प्रेजेंट करे गए, लेकिन एक्सेप्ट ही नहीं हुए, फाइनली अप्रूव्ड ही नहीं हुए। ठीक है जी, इवन 2015 में इंडियन पार्लियामेंट ने यह भी स्टेटमेंट दे दी थी, 2015 की ये स्टेटमेंट है पार्लियामेंट की, कि that parliament is not capable to pass any anti conversion bill. तो ये आप सोच सक-, कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो हमारा एक सेकुलर फैब्रिक है उसको नुकसान इससे पहुंचता है, एंड एक सेंट्रल लेवल पे शायद पास होना संभव अभी तक तो नहीं है, <coughs> आने वाले समय में हो सकता है कि इससे रिलेटेड कानून बने।
अब सवाल ये उठता है कि फिर एंटी कन्वर्जन लॉज का एग्जिस्टेंस है कहां पे? तो it is basically by passed by different states. बहुत से स्टेट्स ने अलग से एंटी कन्वर्जन लॉज पारित किए हैं, जिससे आपका उड़ीसा है या उत्तराखंड है, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, ऐसे बहुत से और स्टेट्स हैं जिन्होंने anti conversion anti conversion laws पारित किए हैं। Now what is the difference between जो अभी रिसेंट ये हिमाचल प्रदेश द्वारा ये कानून बनाया गया है, सबसे बड़ा है कि इन सभी स्टेट्स ने एंटी कन्वर्जन लॉज जरूर बनाए हैं, लेकिन किसी ने भी मास कन्वर्जन से संबंधित कोई कानून नहीं बनाया था। Himachal Pradesh became the first state. Alright, that's why this news is important. चलें अब नेक्स्ट बात करेंगे क्या ऐसे इश्यूज हैं जो एसोसिएट हैं आपके एंटी कन्वर्जन लॉज से, क्या ऐसी प्रॉब्लम्स हैं। सबसे पहला है अनसर्टन एंड वॉग टर्मिनोलॉजी, जो डिफाइन करती है एंटी कन्वर्जन लॉज को terminology that is quite vague, बहुत क्लैरिटी इसमें हमें देखने को नहीं मिलती, like misrepresentation, force, fraud, allurement, presence, है ना। तो बहुत ज्यादा क्लैरिटी से डिफाइन नहीं करा गया है इन चीजों को, बहुत ज्यादा कैटेगराइजेशन नहीं है जो कि होना चाहिए था, because बहुत बार मिसयूज इसका किया जाता है, ठीक है, माइनॉरिटीज के अगेंस्ट भी मिसयूज होता है, और बहुत ज्यादा जो है कह सकते हैं कि जो एक हमारा एक सेकुलर फैब्रिक है उसको भी इसकी वजह से नुकसान पहुंचता है, एक जो स्ट्रक्चर है हमारा सेकुलर उसको भी नुकसान पहुंचता है। तो क्लैरिटी जरूर रहनी चाहिए जिसकी वजह से कोई लूप होल्स ना मिले जिसका मिसयूज हो सके। <coughs> नेक्स्ट है anti ethical to the minorities. One side हमारी माइनॉरिटीज जो है, माइनॉरिटी कम्युनिटीज हैं, उनको प्रोटेक्शन दिया जा रहा है हमारे संविधान द्वारा, कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा, फंडामेंटल आर्टिकल, फंडामेंटल फंडामेंटल राइट्स में भी आर्टिकल 29, 30 की बात कर सकते हैं, आर्टिकल 350 की बात कर सकते हैं, ठीक है जी। और दूसरी तरफ जो है आप एंटी कन्वर्जन लॉज बना रहे हैं। एक तरफ आप कह रहे हैं कि आप जो है अपनी कम्युनिटी के अधिकारों की सुरक्षा कर सकते हैं, आप अपनी कम्युनिटी का जो है जो भी मोनुमेंट्स हैं, एजुकेशनल एजुकेशनल प्रॉपर्टीज हैं, उनको आप बढ़ावा दे सकते हैं। दूसरी तरफ जो है किसी ना किसी प्रकार से यहां पर आप कर्ब करने की बात कर रहे हैं, तो ये एक अनएथिकल माइनॉरिटी एक्शन है जो नहीं होना चाहिए। और हिमाचल के कंटेक्स्ट में भी ये बेसिकली जो वहां की क्रिश्चियन कम्युनिटी है उनके द्वारा ये सवाल उठाया गया है कि <coughs> ये जो एक्शन लिया गया है मास कन्वर्जन से संबंधित कानून बनाने का, it is somewhere against the fundamental rights of the Christian community, जो कि नहीं होना चाहिए। बीइंग अ माइनॉरिटी कम्युनिटी कुछ स्पेशल अधिकार है जिनका सम्मान होना चाहिए, ठीक है ना। तो हो सकता है इसको चैलेंज भी फर्दर किया जाए। नेक्स्ट है anti ethical to the secularism. जो इंडिया का सेक्युलर फैब्रिक है, ठीक है ना, उसको पिछले कुछ सालों में आप देखेंगे काफी नुकसान पहुंचा है। बहुत सी एंटी कन्वर्जन संबंधित जो एक्टिविटीज बढ़ी हैं उसकी वजह से, जैसे कह सकते हैं भाई सीएए, या एक पर्टिकुलर रिलीजन को यहाँ पे टारगेट करने की बात करी गई, या फिर हिजाब कंट्रोवर्सी हमने देखा, नुपुर शर्मा का केस देखा, तो कहीं ना कहीं ये आरोप लगे कि भाई एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को ही टारगेट क्यों किया जा रहा है, या ऐसी एक्टिविटीज को क्यों बढ़ावा दिया जा रहा है जो एंटी कन्वर्जन को बढ़ावा दे रही है। ठीक है ना, ये किसी की पर्सनल चॉइस हो सकती है कि वो धर्म का अपनी मर्जी से चूज करे, तो आप कौन होते हैं कि उसको ना चूज करने या रोकने का आपको किसने अधिकार दिया। ऐसे ही कुछ केसेस का जिक्र सुप्रीम कोर्ट के कंटेक्स्ट में हम फर्दर करेंगे। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी जजमेंट्स दी है मैरिज एंड कन्वर्जन से संबंधित। दो केसेस का यहाँ मैं जिक्र कर रहा हूं। पहला है हदिया जजमेंट 2017 का ये जजमेंट है। नेक्स्ट है के एस पुट्टुस्वामी, जो कि प्राइवेसी, राइट टू प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने के कंटेक्स्ट में बात करता है। हदिया जिनका अखिला नाम था, ठीक है जी, ये केस 2017 का बहुत फेमस हुआ था। ये केस था कि अखिला नाम की एक लड़की है, ठीक है ना, जो अपनी फ्रेंड्स के साथ, मुस्लिम फ्रेंड्स के साथ रहती थी, and finally she decided to change her religion, and when her father, उन्होंने अपोज करा इस बात को, तो ये मामला जो था कोर्ट तक गया। Initially it went in the favour of Akhila कि भाई उनकी मर्जी है, धर्म परिवर्तन कर सकती हैं, कोई इसमें बड़ा इशू नहीं है। कुछ समय के बाद में ये पता चलता है, फिर उनके जो फादर हैं इस केस को हाई कोर्ट लेके जाते हैं कि सफीन जो है एक नाम के व्यक्ति हैं जिनके साथ वो मैरिज कर रही हैं, ठीक है ना, और मैरिज कर नहीं रही, उन्होंने मैरिज करी नहीं है, वो बाहर जा रही है उनके साथ, शायद उनका आ, शादी करने का इरादा उनके साथ है, ठीक है ना। तो अब जब सुप्रीम हाई कोर्ट तक ये बात पहुंची, उसकी जांच करी गई, तो ये पाया गया वो जो व्यक्ति हैं जिनके साथ उनका काफी लंबे समय से मेलजोल रहा है, उनका कुछ एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप के साथ भी मेलजोल है, कुछ क्रिमिनल चार्जेस भी हैं। तो यहाँ पे कोर्ट ने इंटरफेयर किया और कहा कि भी ये मामला जो है ये कन्वर्जन का हो सकता है, ठीक है। अब कुछ समय के बाद न्यूज आती है कि उन्होंने उससे शादी भी कर ली। तो अब कोर्ट ने उस मैरिज को कहा था इलीगल घोषित कर दिया और सर्विलेंस में रखा कि अगर आप इंडिया से बाहर जाएंगे तो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, बताना पड़ेगा कि आप बाहर जा रहे हैं, ठीक है जी, कारण है, ये सारी चीजें बतानी पड़ेंगी, और मैरिज को भी इलीगल डिक्लेयर कर दिया। तो अब जो आपकी हदिया है, इन्होंने, इनके फैमिली ने ये कोर्ट सुप्रीम कोर्ट तक गया मामला। सुप्रीम कोर्ट ने फेवर में इनकी किया डिसीजन कि भाई this is someone's personal choice, अगर कोई बालिग है, अगर कोई बालिग है अपनी मर्जी से शादी कर रहा है, हम समाज में कोई नहीं होता ये डिसाइड करे कि भाई आप ये नहीं कर सकते हैं। अगर वो कह रहा है कि भाई मैं अपनी मर्जी से धर्म परिवर्तन कर रहा हूं, मैं अपनी मर्जी से शादी कर रहा हूं या कर रही हूं, so no one can raise question. तो यहाँ पे जो हाई कोर्ट का डिसीजन था उसको पलट दिया गया, ठीक है ना, फटकार भी लगाई गई कि अपनी मर्जी से खाना खाना, अपनी मर्जी से कल्चर को अडॉप्ट करना, कपड़े पहनना, ये सभी का पर्सनल राइट है। लेकिन इन सभी केसेस में बात हुई है इंडिविजुअल व्यक्ति की, यहाँ पे इंडिविजुअल केसेस की बात हुई है ना, इंडिविजुअल चॉइसेस की। लेकिन जो अभी मामला डिस्कस में, डिस्कशन में आया हिमाचल प्रदेश के, वो है मास कन्वर्जन का। ऑलराइट, बहुत से ऐसे रीजन्स में मास कन्वर्जन देखने को मिला। अब सवाल इसलिए दो उठ रहे हैं कि दो यहाँ पे एक सवाल उठ रहा है कि मास कन्वर्जन नहीं होना चाहिए, कि काफी ज्यादा तबके में जब लोग कर रहे हैं तो हो सकता है किसी लालच में आके, किसी अनड्यू इन्फ्लुएंस में आके वो कर रहे हैं। मिस रिप्रेजेंटेशन, मिस रिप्रेजेंटेशन जैसी टर्म्स का यहाँ मतलब है कि कोई व्यक्ति अपनी आइडेंटिटी बदल के या गलत तरीके से भी इन्फ्लुएंस किसी को कर सकता है, ठीक है ना। तो वो भी गलत एक कह सकते हैं तरीका हो सकता है कन्वर्जन का। ऐसे भी बहुत से केसेस देखने को मिल रहे हैं। दूसरा है, ज्यादातर ये देखा गया जो डिप्राइव सेक्शन है समाज का, जैसे एससी कैटेगरी के जो लोग हैं maximum they are converter, they are basically उसमें ज्यादातर कन्वर्जन जो है वहीं देखने को मिल रहा है। एंड उसके बावजूद भी they are enjoying the status of SC community, जो एससी का सर्टिफिकेट है उससे जो फैसिलिटीज मिल रही हैं सरकारी, उनको भी इंजॉय कर रहे हैं। एंड जो माइनॉरिटी सर्टिफिकेट के तहत फैसिलिटीज है उनका भी वो फायदा लेना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे, अ, गवर्नमेंट की बड़ा क्लियरली कह दिया कि अगर आप, ठीक है, it is your personal choice, अगर आप कन्वर्ट होते हैं किसी भी धर्म को आप अडॉप्ट कर सकते हैं, लेकिन फिर आप <coughs> उस स्टेटस को एंजॉय नहीं करेंगे। ये ऐसा नहीं है कि माइनॉरिटी भी है आप और एससी भी हैं तो दोनों सुविधाएं आपको नहीं मिलेगी, तो एक आपको छोड़नी पड़ेगी, ठीक है जी। तो ये कुछ हिमाचल के कंटेक्स्ट में जो मैं आपसे बात करी वो ये है। तो ये केस है। इसके अलावा प्राइवेसी के संदर्भ में भी कहा कि जो कन्वर्जन का है ना, अगर फोर्सेबली कन्वर्जन नहीं हो रहा है, किसी गलत तरीके के इन्फ्लुएंस में कन्वर्जन नहीं हो रहा है, तो it is someone's personal choice, अपनी मर्जी से कोई भी व्यक्ति, व्यक्ति जो है वो धर्म परिवर्तन कर सकता है, और ये राइट टू प्राइवेसी के अधिकार क्षेत्र में ही आएगा। ये भी जो है केस पुट्टुस्वामी का जो प्राइवेसी जजमेंट था 2017 का, उसमें कहा गया। तो I hope student अच्छे से इस टॉपिक को आप समझ पाए हो, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है जी। चले तो चलिए स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। पीपीएससी कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इससे रिलेटेड टेस्ट सीरीज को आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसका फीस है <coughs> एट डबल नाइन, पंद्रह इसमें आपको टेस्ट मिलेंगे जो कि आपकी सहायता करेंगे टू क्रैक दिस एग्जाम। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच।